हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं PTET और BSTC से जुड़े आगामी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। राजस्थान GK हम पढ़ रहे थे और राजस्थान GK में हमारा अगला टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा सार्वजनिक क्षेत्र के कार्यक्रम जो सरकार के द्वारा चलाए गए उनके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, आगामी एग्जाम्स में जरूर पूछे जाएंगे। पहला प्रश्न है, राज्य का पहला मेगा फूड पार्क कहाँ स्थापित किया गया? राज्य का राजस्थान का पहला मेगा फूड पार्क हाल ही में 2018 में स्थापित हुआ है और ये स्थापित हुआ है रूपनगढ़ अजमेर में। ये जो है 29 मार्च 2018 को इसका उद्घाटन किया गया था। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक क्षेत्र के विभिन्न वित्तीय संगठन। अब देखिए दोस्तों, सार्वजनिक क्षेत्र के विभिन्न वित्तीय संगठन जो है वो है तो रीको राजस्थान की बात कर रहे हैं अपन, एक है आरएफसी और एक है राजसिको। ये सब जो है राजस्थान के सार्वजनिक क्षेत्र के वित्तीय संगठन है। तो ये तीनों आप नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि इनमें से सार्वजनिक क्षेत्र का वित्तीय संगठन कौन सा है, तो वो भी हो सकता है। इसके बाद अपन बात करते हैं क्वेश्चन क्या है, इनके द्वारा आकलित औद्योगिक संभावनाओं के आधार पर ए श्रेणी में राजस्थान के कौन से जिले सम्मिलित किए गए हैं। इनके द्वारा जो है आकलित औद्योगिक संभावनाएं हैं कि इस क्षेत्र में इस तरह के उद्योग खोले जा सकते हैं। जैसे किसी क्षेत्र में कपास का उत्पादन अधिक होता है तो वहाँ पर सूती वस्त्र मिल खोली जा सकती है। इसके अलावा कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर अन्य चीजों का उत्पादन अधिक होता है तो वहाँ पर उस तरह के उद्योगों की संभावनाएं हैं। तो उन्होंने कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जिनको ए श्रेणी में रखा है, अर्थात वहां पर तो उद्योगों की संभावना संभवतया है ही। तो वो क्षेत्र है जोधपुर, पाली और अजमेर और अलवर, इनको जो है इन्होंने ए श्रेणी में रखा है। राजस्थान में वस्त्र उद्योग का प्रसिद्ध नगर है। राजस्थान में वस्त्र उद्योग का प्रसिद्ध नगर है भीलवाड़ा। राजस्थान की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा की गई। राजस्थान की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा हुई थी 1978 में। ये ध्यान रखिएगा अपडेट, बहुत ही महत्वपूर्ण टाइम है ये। राजस्थान के औद्योगिक क्षेत्र में आधारभूत सुविधाओं का विकास करने के लिए निम्न में से कौन सी संस्था जिम्मेदार है? राजस्थान के औद्योगिक क्षेत्रों में आधारभूत सुविधाओं का विकास करने के लिए जो संस्था जिम्मेदार है वो है RICO, इसको बोला जाता है रिको। और ये जो काम करती है ये भी वित्तीय सहायता प्रदान करने वाले संगठन है और ये जो सहायता प्रदान करती है ये सहायता प्रदान करती है औद्योगिक क्षेत्र में आधारभूत सुविधाएं उपलब्ध करवाती है ये।
निम्न में से कौन सा जिला कपड़ा उत्पादन उद्योग के लिए जाना जाता है? वो जिला जो कपड़ा उत्पादन उद्योग के लिए जाना जाता है तो वो है भीलवाड़ा। राजस्थान में सीमेंट उत्पादन में प्रमुख जिले हैं। सीमेंट उत्पादन की अगर बात की जाए तो बूंदी जिला तो प्रमुख है ही, क्योंकि सबसे पहले सीमेंट मिल अगर लगी थी तो वो लगी थी बूंदी जिले के लाखेरी नामक क्षेत्र पर, इसलिए ये प्रमुख है। बूंदी, चित्तौड़गढ़, कोटा, सिरोही व उदयपुर ये जो है सीमेंट उत्पादन के लिए प्रमुख जिले हैं राजस्थान के। निम्नलिखित में से कौन सा एक राजस्थान में सीमेंट उद्योग का केंद्र नहीं है? अब देखिए गोटन में भी सीमेंट उत्पादन होता है राजस्थान में, मोड़क में भी होता है, ब्यावर में भी होता है, गुलाबपुरा में सीमेंट उत्पादन नहीं होता है तो ये वहां का केंद्र नहीं है। राजस्थान में सरस्वती परियोजना प्रारंभ करने वाली एजेंसी है। सरस्वती परियोजना प्रारंभ करने वाली जो एजेंसी है उसका नाम है वेदांता समूह। इसके बाद का जो अपना प्रश्न है वो है राजस्थान में सर्वप्रथम सीमेंट फैक्ट्री की स्थापना हुई थी, ये हुई थी लाखेरी में, बूंदी जिले के लाखेरी में 1917। ध्यान रखिएगा सबसे पहले सीमेंट फैक्ट्री कब लगी थी राजस्थान में, वो लगी थी 1917 में। एसीसी सीमेंट कारखाना लगाया गया था यहाँ पर, बूंदी जिले में पड़ता है लाखेरी क्षेत्र। निम्न में से किस औद्योगिक क्षेत्र को जापानी जोन के नाम से जाना जाता है? वो औद्योगिक क्षेत्र है नीमराना, जिसे जापानी जोन के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अब देखिए इनमें से जो सुमेलित है उनकी बात कर लेते हैं। तो इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड जो है ये स्थित है कोटा में। इसके बाद है राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स, ये सांभर में स्थित नहीं है। सांभर में जो स्थित है वो है नमक का वहां पर झील है और नमक से संबंधित कुछ कारखाना वहां पर स्थित है। इसके अलावा चंबल फर्टिलाइजर ये गड़ेपान है, इसके बारे में आप सबको जानकारी होगी ही। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड स्थित है देबारी में। तो ये सेकंड ऑप्शन जो अपना है वो यहाँ पर सम्मिलित नहीं है। रिको रिको की फुल फॉर्म होती है Rajasthan state industrial development and investment corporation limited. तो दोस्तों एक बात तो ये है कि आपको इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखनी होगी, क्योंकि फुल फॉर्म अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। तो इसकी फुल फॉर्म है Rajasthan state industrial development and investment corporation limited. इसके बाद है कोटरा। कोटरा की फुल फॉर्म है Korea trade investment promotion agency. इनके द्वारा जो है राजस्थान में साउथ कोरियन इंडस्ट्रियल जोन की स्थापना घिलोट में करेगी। उस जिले का नाम बताइए। इसकी स्थापना घिलोट में हो रही है और इसका जो जिला है वो है अलवर में ये की जाएगी इसकी स्थापना। भिवाड़ी औद्योगिक क्षेत्र किस जिले में है?
भिवाड़ी औद्योगिक क्षेत्र स्थित है अलवर जिले में, दोस्तों ध्यान रखिएगा आप। राजस्थान वित्त निगम, इसको बोला जाता है आरएफसी, राजस्थान वित्त निगम, राजस्थान फाइनेंस कॉरपोरेशन की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1955 में। तो आप राजस्थान वित्त निगम की फुल फॉर्म हिंदी और इंग्लिश दोनों में, हिंदी में तो है राजस्थान वित्त निगम, इंग्लिश में है राजस्थान फाइनेंस कॉरपोरेशन, तो दोनों तरह से आपको ध्यान रखनी है। और इसकी स्थापना 1955 में हुई है, क्योंकि कभी-कभी वो एग्जाम में हिंदी में ना देकर इंग्लिश में ही फुल फॉर्म दे देता है, इसलिए। राजस्थान वित्त कमीशन का गठन 17 जनवरी, राजस्थान वित्त कमीशन का गठन जो हुआ था ये हुआ था 17 जनवरी 1955 को, और फिर इसकी स्थापना हुई 1955 में ही हुई थी। बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान की हस्तकलाओं से संबंधित है ये, और बाड़मेर प्रिंट जो है ये जाना जाता है अजरक के नाम से, और ये प्रिंट से संबंधित प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। राजस्थान के ब्लू पोट्री को इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी, वो है कृपाल सिंह शेखावत। ये जो है ब्लू पोट्री में बहुत ही फेमस थे और इन्होंने देश विदेश में भी इसका नाम किया है। निम्न में से किस स्थान पर कपड़ा छपाई का कार्य नहीं किया जाता है? कपड़ा छपाई का कार्य जिस स्थान पर नहीं किया जाता, बगरू कपड़ा छपाई के लिए प्रसिद्ध है, सांगानेर में भी होता है और बालोतरा में भी होता है। अलग अलग तरह की यहाँ पर कलाकृतियां से निर्मित होती है ये, और ये जो है देबारी क्षेत्र यहाँ पर नहीं किया जाता है। खेसला उद्योग के लिए प्रसिद्ध लेटाग्राम किस जिले में स्थित है? खेसला उद्योग के लिए प्रसिद्ध लेटाग्राम जिस जिले में स्थित है ये स्थित है जालोर में। कागजी टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध है, कागजी टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र है अलवर। राजस्थान के सभी जिलों में जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई? इसके लिए स्थापना की गई थी पांचवी पंचवर्षीय योजना में सभी जिलों में जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना की गई थी पांचवी पंचवर्षीय योजना में। तो ध्यान रखिएगा, पंचवर्षीय योजनाओं से जुड़े प्रश्न महत्वपूर्ण होते हैं। राजस्थान विधानसभा ने राजस्थान विशेष आर्थिक जोन, इसकी शॉर्ट फॉर्म है एसईजेड, विशेष आर्थिक जोन विधेयक 2015 कब पारित किया? ये पारित किया था 6 अप्रैल 2015 को। केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय ने जूट पार्क कहाँ खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? इन्होंने मंजूरी दी है श्रीनगर अजमेर में खोलने को। हाथ में को, हाथ से कोटा डोरिया उत्पाद बनाने वालों के लिए कौन सा पेटेंट लागू किया गया है? तो इनके लिए जीआई पेटेंट लागू किया गया है हाथ से कोटा डोरिया बनाने वालों के लिए। जयपुर जिले में मानपुरा माचेड़ी किस रूप में विकसित किया गया? जयपुर जिले में मानपुरा माचेड़ी विकसित हुआ है और ये विकसित हुआ है लेदर कॉम्प्लेक्स के रूप में।
इसके बाद है राजस्थान लघु उद्योग निगम द्वारा राज्य की लुप्त हो रही फड़ चित्रकला के पुनरुत्थान के लिए प्रशिक्षण केंद्र कहाँ संचालित किया जा रहा है? इसका प्रशिक्षण केंद्र शाहपुरा भीलवाड़ा में संचालित किया जा रहा है। राज्य में कृषिगत औजारों को बनाने के लघु कारखाने कहाँ स्थित हैं? इसके लघु कारखाने गजसिंहपुर गंगानगर में स्थित हैं। टसर रेशम हेतु कौन से पेड़ लगाए जाते हैं? इसके लिए अर्जुन के पेड़ लगाए जाते हैं। बकरी के बालों से जट पट्टियों की बुनाई का मुख्य केंद्र कहाँ स्थित है? इसका मुख्य केंद्र है जसोल बाड़मेर में। राजस्थान में रेशम कीट पालन उद्योग निम्न में से किस जिले में स्थित है? यह स्थित है बांसवाड़ा जिले में। राज्य का कौन सा जिला खस व इत्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? वो जिला है सवाई माधोपुर भरतपुर। सफेद सीमेंट बनाने वाली राज्य की पहली फैक्ट्री सन 1984 में कहाँ पर स्थापित की गई? ये स्थापित की गई थी गोटन नागौर में। राज्य में national manufacturing and investment zone कहाँ पर स्थापित किया गया? ये स्थापित किया गया था पाली मारवाड़ व जोधपुर क्षेत्र में। Chambal fertilisers and chemical industries कहाँ पर स्थापित है? ये स्थापित है गडेपान कोटा में। राजस्थान से गुजरने वाले निम्नलिखित राष्ट्रीय राजस्थान का परिवहन से जुड़े ये प्रश्न है। ट्रांसपोर्टेशन जिसको अपन बोलते हैं उससे जुड़े ये प्रश्न है। पहला प्रश्न है, राजस्थान से गुजरने वाले निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान भूभाग में सर्वाधिक लंबा है? वो जो सर्वाधिक लंबा है वो है राष्ट्रीय राजमार्ग पंद्रह। राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना और पूर्व पश्चिम कॉरिडोर दोनों का हिस्सा है, जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का भी हिस्सा है और पूर्व पश्चिम कॉरिडोर का भी हिस्सा है, वो है राष्ट्रीय राजमार्ग 76। राजस्थान में से होकर जाने वाले सभी राष्ट्रीय राजमार्गों में कौन सा राजस्थान में सबसे लंबी दूरी का है? तो वो है एन एच फिफ्टीन। उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय राजस्थान में जयपुर में स्थित है। दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर परियोजना का 40% हिस्सा राजस्थान में है, जिसकी लंबाई जिसकी लंबाई है 576 किलोमीटर। कॉरिडोर की कुल लंबाई है 1483 किलोमीटर, जिसका लगभग 38.9% is equal to 576 kilometre Rajasthan के अंतर्गत आता है। राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो एक ही जिले में सीमित है वो राजमार्ग है 79A, जो एक ही जिले में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान से नहीं निकलता है? राजस्थान से निकलता है राष्ट्रीय राजमार्ग 8 भी निकलता है, राष्ट्रीय राजमार्ग 12 भी निकलता है, राष्ट्रीय राजमार्ग 14 भी निकलता है, 9 नहीं निकलता है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा इसमें सही। पाकिस्तान से आने वाली थार एक्सप्रेस ट्रेन का राजस्थान में प्रथम स्टेशन कहाँ है? इसका प्रथम स्टेशन है मुनाबाव में।
किस बड़ी रेल लाइन पर देश की पहली रेल बस सेवा टू दो अक्टूबर 1994 को राजस्थान राज्य से प्रारंभ हुई थी? तो ये हुई थी मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी तक ये प्रारंभ हुई थी। किस वर्ष में सांगानेर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा दिया गया? तो ये दिया गया था 2006 में। राजस्थान का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, राजस्थान का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच फिफ्टीन। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ निम्न में से किस जिले से गुजरता है? ये गुजरता है डूंगरपुर जिले से। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या बारह किस जिले से नहीं गुजरता है? तो ये नहीं गुजरता है अजमेर से। रेलवे की छोटी लाइन राजस्थान के किस जिले में है? ये है धौलपुर में। राजस्थान में इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह को सड़कों की कुल लंबाई थी, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, और कुल सड़कों की लंबाई थी two two six eight five three point eight six kilometres. वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह के अंत में राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई थी, इसकी कुल लंबाई थी eight thousand two hundred two point two kilometres. उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय जयपुर में है। पाकिस्तान से आने वाली थार एक्सप्रेस ट्रेन का राजस्थान में प्रथम स्टेशन कहाँ है? तो यह है मुना बाव में। वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह के राज्य बजट में घोषित धार्मिक सड़क योजना क्या है? धार्मिक सड़क योजना है राज्य के छह सौ दस धार्मिक स्थल सड़कों से ये जोड़े जाएंगे। राजस्थान एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स स्थित है, ये एयर कार्गो, कार्गो जो कॉम्प्लेक्स है ये सांगानेर में है। देश की सबसे लंबी सड़क सुरंग है, देश की सबसे लंबी सड़क सुरंग है चेनानी नासरी सुरंग। चेनानी नासरी सड़क सुरंग जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चौवालीस के बीच उधमपुर जिले में स्थित है। इसका निर्माण दो हज़ार ग्यारह में प्रारंभ हुआ था तथा दो अप्रैल दो हज़ार सत्रह को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इसे राष्ट्र को समर्पित किया। ये नाइन पॉइंट टू किलोमीटर लंबी देश की सबसे लंबी रोड सुरंग है, तो इसकी कुल लंबाई है नाइन पॉइंट टू किलोमीटर, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये थे दोस्तों पीटीईटी और बीएसटीसी से जुड़े आगामी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न। और आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप डीएस गुरुजी के साथ जुड़े रहें। And thank you so much, thanks for watching.